मेरा नाम है अज्जू भाई अजेंद्र वरिया।
चलो अज्जू भाई का face reveal तो हम सभी ने देख लिया। याद है अज्जू भाई ने लास्ट में क्या बोला था?
आओ साथ में खेलते हैं।
पर साथ में खेलने के लिए हमें अज्जू भाई के जैसा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन भी चाहिए होगा ना। तो आज के वीडियो में हम लोग अज्जू भाई के कैरेक्टर कॉम्बिनेशन देखेंगे। अज्जू भाई किन किन कैरेक्टर्स का यूज करके गेम प्ले करते हैं एंड उससे फायदा क्या मिलता है, मैं आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा, जिससे डेफिनेटली आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखो ये अज्जू भाई का लेटेस्ट गेम प्ले वीडियो है। यहाँ पर अगर हम लोग कॉम्बिनेशन की बात करें, अज्जू भाई ने एक्टिव कैरेक्टर में यूज किया है ओरियन कैरेक्टर, जो कि नो डाउट अभी के टाइम पर सबसे पावरफुल कैरेक्टर है। वेल, ओरियन का एबिलिटी तो तुम्हें पता होगा, बताने का जरूरत है नहीं। ओरियन के बाद अज्जू भाई ने यूज किया है मिगुएल। देखो अज्जू भाई का कोई चॉइस नहीं है, मजबूरी है। जो बंदा ओरियन को यूज करेगा उसको मिगुएल को यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि ओरियन प्लस मिगुएल से ही आप बार बार ओरियन को यूज कर सकते हो, नहीं तो ओरियन बिल्कुल बर्बाद है। Then इस कॉम्बो में अज्जू भाई ने थर्ड कैरेक्टर रखा है लुकेटा। इसको थोड़ा सा याद रखना, आगे एक बढ़िया चीज दिखाऊंगा। देखो यहाँ पर अज्जू भाई फुल मैप खेल रहे हैं, जहां पर लुकेटा कैरेक्टर एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है फुल मैप के लिए। देखो लुकेटा को यूज करने पर सिर्फ दो किल करने पर आपका मैक्सिमम एचपी कैपेसिटी पचास बढ़ जाता है। मतलब आपके पास 250 एचपी होता है, जहां पर एनिमी के पास सिर्फ 200 एचपी। एंड अज्जू भाई को ये चीज अच्छे से पता है। एंड लास्ट में अज्जू भाई ने इस कॉम्बो में यूज किया है जोटा कैरेक्टर को। देखो अज्जू भाई का गेम प्ले थोड़ा सा एग्रेसिव रहता है, मतलब दो चार बंदों के अंदर घुसकर उनको मारना, स्क्वाड को फिनिश करने वाला गेम प्ले। ऐसे सिचुएशन में जोटा बहुत बढ़िया ऑप्शन हो जाता है। देखो जोटा को यूज करके आप जब भी बंदे को मारते हो या फिर डैमेज देते हो तो भी आपको थोड़ा बहुत एचपी मिलता है। बंदे को नॉक या फिर फिनिश करने पर भी आपको अच्छा खासा एचपी मिल जाता है। देखो एनिमी ने अज्जू भाई का यहाँ पर आधा एचपी खत्म कर दिया था, पर जैसे ही अज्जू भाई ने बंदे को नॉक किया तो जोटा के वजह से अज्जू भाई को इंस्टेंटली एचपी मिल गया। खास करके अगर तुम वन we four या फिर वन we three situation में होते हो, जहां पर बंदा तुम्हें मेडकिट यूज करने का टाइम ही नहीं देता है, वहां पर जोटा आपको बहुत ज्यादा मदद कर सकता है। एंड एक और बात यहाँ पर देखो, अज्जू भाई ने फाल्को वेट का यूज किया है। क्यों पता नहीं यार, शायद अज्जू भाई को पता नहीं कि फाल्कोन का एबिलिटी चेंज हो चुका है, अभी वो फास्ट लैंडिंग नहीं कराता है। गाइस रूटर शॉप के अंदर अच्छा खासा ऑफर आ चुका है। यहाँ पर देखो मेरे पास कुछ डायमंड्स है एंड अभी मैं आपको ऑफर के साथ डायमंड कैसे परचेज करना है दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर डायमंड टॉपअप के ऊपर आना है, then आपको बाय पर क्लिक कर देना है एंड then आपको अप्लाई ऑफर पर क्लिक करके मेरा जो कूपन कोड जो कि स्क्रीन पर दिख रहा है उसको डाल देना है, जिससे आपको और भी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। देखो हमें 100 डायमंड सिर्फ सत्तर रुपए में मिलने वाला है। यहाँ पर सिंपल आपको लॉग इन करके अपना पेमेंट कर देना है। यहाँ पर हमें जो कोड मिला है उसको कॉपी करके हमें कंटिन्यू शॉपिंग पर क्लिक करना है एंड यहाँ से हमारा फ्री फायर को सिलेक्ट कर देना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपना गेम आईडी को डाल देना है, जैसे कि मैंने डाल दिया। एंड अभी हमने जो कुछ टाइम पहले कोड कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। बस इतना करने के बाद आपके आईडी में सक्सेसफुली डायमंड आ जाएगा। वेबसाइट का लिंक आपको पिन्ड कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये अज्जू भाई का एक और गेम प्ले देखो यार, ये बहुत ज्यादा खतरनाक कॉम्बिनेशन होने वाला है। यहाँ पर एक्टिव कैरेक्टर में यूज किया है दिमित्री को एंड दिमित्री के साथ यहाँ पर यूज किया है सोनिया कैरेक्टर को। यहाँ पर मैं खुद देखकर हैरान हो गया कि अज्जू भाई भी मेरा टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करते हैं। देखो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपको बताया था हमारे गेम में कुछ ऐसे कैरेक्टर्स के डुओ है मतलब दो कैरेक्टर्स का कॉम्बो है, जिनको एक दूसरों के साथ यूज़ करने पर ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। जैसे कि दिमित्री के साथ सोनिया हो गया, ओरियन के साथ मिगुएल हो गया, के के साथ जस्टिन बीबर हो गया, आयरिस प्लस नायरी हो गया और इग्निस प्लस मोको हो गया। ऐसे दो दो कैरेक्टर एक दूसरे के पावर को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। अभी देखो अज्जू भाई ने ओरियन के साथ मिगुएल को यूज़ किया था, चलो वो सभी करते हैं, छोड़ देते हैं। पर अभी देखो दिमित्री के साथ सोनिया का भी यूज़ किया है, चलो ये भी ऐसे ही कर दिया होगा। पर अभी ये वाला वीडियो देखो जहाँ पर अज्जू भाई क्लास कोड खेल रहे हैं एंड थोड़ा सा कॉम्बो पर नज़र डालो। यहाँ पर के कैरेक्टर के साथ अज्जू भाई ने जस्टिन बीबर का यूज़ किया हुआ है। अभी पता लग गया आपको? अगर आपको जानना है तो इस वीडियो के बाद ये वाला वीडियो को मेरा देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। देखो दिमित्री एंड सोनिया के बाद इस कॉम्बो में फिर से आपको लुकेटा देखने को मिलेगा। देखो अज्जू भाई का जो भी फुल मैप का गेम प्ले देख लो, फुल मैप में लुकेटा अज्जू भाई का फेवरेट है। एंड लास्ट कैरेक्टर जो अज्जू भाई ने इस कॉम्बिनेशन में यूज़ किया है, जो कि इस कॉम्बो का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, नायरी कैरेक्टर। वो क्यों आपको अभी पता लग जाएगा। देखो यहाँ पर अज्जू भाई को ऊपर से गंदा डैमेज पड़ता है एंड अज्जू भाई का सोनिया एक्टिव हो जाता है। ये कॉम्बिनेशन कितना खतरनाक है अभी आपको पता लग जाएगा। देखो जैसे ही सोनिया एक्टिव होता है, अज्जू भाई पहले एक वाल लगाते हैं, देन उसके बाद तुरंत दिमित्री का यूज़ कर लेते हैं एंड फटाफट से वाल का घेरा बना लेते हैं। देखो नॉकडाउन होने के बाद दिमित्री ऑटो रिवाइव कर देता है अज्जू भाई को एंड नायरी कैरेक्टर की वजह से ग्लूवल का मजबूती बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसको एनिमी फोड़ पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है। एंड ऐसे करके अज्जू भाई मरने के बाद भी अपने आप को बचा लेते हैं। देखो दिमित्री, सोनिया एंड नायरी का कॉम्बिनेशन एक बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है उनके लिए जो बंदे दिमित्री को यूज़ करते हैं। यहाँ पर अगर आप चाहो तो इस कॉम्बो को क्लास कोड में भी यूज़ कर सकते हो, पर यहाँ पर लुकेटा के जगह पर आपको कोई क्लास कोड वाली कैरेक्टर को यूज़ करना है, जैसे कि अज्जू भाई भी करते हैं, आपको आगे पता लग जाएगा। एंड अभी अज्जू भाई का इस वाली गेम प्ले को देखो, यहाँ पर भी सब कुछ सेम है, दिमित्री, सोनिया एंड लुकेटा। बट यहाँ पर अज्जू भाई ने फोर्थ कैरेक्टर में दशा को रखा है। देखो दशा कैरेक्टर को यूज़ करके जब भी आप कोई बंदे को नॉक या फिर किल करते हो, देन कुछ टाइम के लिए आपका गन का रेट ऑफ़ फायर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड मेनली इसका दो फ़ायदा है। पहला, अगर आप सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहे हो या फिर आप ऐसे सिचुएशन में हो जहाँ पर एक से ज़्यादा बंदे हैं, तो एक बंदे को नॉक करने के बाद आपका गन का रेट ऑफ़ फायर बढ़ जाता है, जिससे आप दूसरे बंदे को आसानी से हेडशॉट मार पाते हो एंड ऐसे आप बहुत इजीली क्लच निकाल पाते हो। एंड दशा को यूज़ करने का दूसरी फ़ायदा ये है, अगर आप एक बंदे को नॉक किया तो आपका गन का रेट ऑफ़ फायर बढ़ जाएगा। जैसे कि अज्जू भाई यहाँ पर देखो बंदे को नॉक करने के बाद स्पीड से कैसे फिनिश कर रहे हैं, तो ये भी आप कर पाओगे। ओके, ये तो हो गया अज्जू भाई का फुल मैप कॉम्बिनेशन। बट अभी बारी आता है अज्जू भाई का क्लास कोड कॉम्बिनेशन की। एंड ये देखने के बाद आपको अज्जू भाई के दिमाग को मानना ही पड़ेगा। यहाँ पे देखो क्लास कोड चल रहा है एंड अज्जू भाई का कॉम्बो पर थोड़ा नज़र डालो। यहाँ पर एक्टिव कैरेक्टर में अज्जू भाई ने यूज़ किया है तसुया। देखो तसुया को ऐसे ही यूज़ नहीं किया है, क्यों यूज़ किया है उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन छुपा हुआ है जो कि आगे मैं आपको बताऊँगा। देखो तसुया के बाद यहाँ पर यूज़ किया है एंटोनियो को, देन यूज़ किया है जस्टिन बीबर को एंड लास्ट में यूज़ किया है सानी को। देखो सुनने में कुछ अलग नहीं लग रहा है, नॉर्मल है, पर इस कॉम्बिनेशन का यूज़ करके अज्जू भाई अपना एचपी को 200 से 290 तक ले पाते हैं। अरे मज़ाक नहीं कर रहा हूँ, जिससे अज्जू भाई का एचपी खत्म होने से पहले बंदा खत्म हो जाता है। तो चलो इस कॉम्बो को मैं आपको ब्रेक डाउन करके समझाता हूँ। सबसे पहले इस कॉम्बो में यूज़ हुआ है जस्टिन बीबर कैरेक्टर, जिसका काम ये है, ये ईपी का यूज़ करके आपके ऊपर पड़ने वाला डैमेज को 12 कम कर देता है। एंड आपको ये चीज तो पता होगा क्लास कोड में ईपी आसानी से मिल जाता है। एंड खास इसलिए अज्जू भाई ने जस्टिन बीबर को यहाँ पर रखा है। अभी लास्ट तक देखो, अज्जू भाई का दिमाग देखकर आपका दिमाग खुल जाएगा। देन यहाँ पर यूज हुआ है एंटोनियो का। देखो एंटोनियो क्या करता है, आपको हमेशा 40 का एक सील्ड पॉइंट देता है। ये देखो, ये जो ब्लू कलर का लाइन शो कर रहा है ना, ये 40 डैमेज अपने ऊपर ले सकता है। उसके बाद अज्जू भाई ने यूज किया है सानी कैरेक्टर को। अभी सानी क्या करता है, ये भी आपको 50 का सील्ड पॉइंट देता है एंटोनियो के जैसा। पर यहाँ पर कंडीशन ये है, आप जब भी कोई एक्टिव स्किल का यूज करोगे तब भी आपको सानी 50 का सील्ड पॉइंट देगी। जैसे कि यहाँ पर देखो अज्जू भाई ने तसुया का स्किल को ऑन किया एंड अभी देखो एचपी के ऊपर एक और ब्लू लाइन आ गया। यहाँ पर सानी का एबिलिटी एक्टिव हो गया, जो कि सिर्फ पांच सेकंड के लिए रहता है। एंड उसी फाइव सेकंड के अंदर आपके पास अपना 200 एचपी होगा, उसके ऊपर 40 प्लस 50 यानी 90 का सील्ड पॉइंट होगा। अगर उसी टाइम बंदा आपको मारता है तो पहले इन 90 सील्ड पॉइंट के ऊपर गोली लगेगा, देन ये खत्म होने के बाद आपको डैमेज पड़ेगा। देखा अज्जू भाई का दिमाग, देखो पहले से जस्टिन बीबर आपके ऊपर पड़ने वाला डैमेज को कम कर रहा है एंड ऊपर से एंटोनियो एंड सानी आपके ऊपर डैमेज पड़ने ही नहीं दे रहे हैं। एंड इस कॉम्बो में अज्जू भाई ने तस्विया को इसलिए रखा है क्योंकि ऐसे कोई भी एक्टिव कैरेक्टर नहीं है जिसको आप लगातार तीन बार यूज कर पाते हो। अभी थोड़ा दिमाग में जोर डालो, क्योंकि जितनी बार आप एक्टिव कैरेक्टर को यूज करोगे सानी आपको उतनी बार पचास का सील्ड पॉइंट दे पाएगी। मतलब आपके पास एक नहीं बल्कि तीन तीन चांस है आपका एचपी को 200 से 290 करने के लिए। समझे अभी तस्विया क्यों यूज हुआ है? एंड ऊपर से अज्जू भाई का दिमाग देखो, इस कॉम्बो में पेट यूज किया है रॉकी, जिसका एबिलिटी ये है ये एक्टिव स्किल कैरेक्टर का कूल डाउन को कम कर देता है, जिससे आप जल्दी जल्दी एक्टिव कैरेक्टर को दोबारा यूज कर पाते हो। ये बढ़िया था गुरु। तो यार ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है एंड आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही यूट्यूबर्स का कैरेक्टर कॉम्बो को एक्सप्लेन करूं तो कमेंट में जरूर बताना। एंड इस वीडियो का लाइक हम थर्टीन के रखते हैं, अगर आप कंप्लीट कर देते हो तो नेक्स्ट वीडियो में अमित भाई का कॉम्बिनेशन के ऊपर लाऊंगा। और हाँ गाइज, अगर आपको जानना है कौन से कैरेक्टर्स एक दूसरों को मदद कर सकते हैं जिनसे वो दो कैरेक्टर का पावर और भी ज्यादा बढ़ जाता है, तो ये बीच वाली वीडियो को क्लिक करके देख लो, मजा ही आ जाएगा यार, और क्या चाहिए।